दोस्तों नमस्कार। पर्सनल फाइनेंस की वीडियो में मैंने एक प्रश्न पूछा कि आप में से कितने लोग ये चाहते हैं कि Stock Market के ऊपर हम एक पूरा का पूरा कोर्स लेकर आए, वो भी फ्री। तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि हाँ सर हम सीखना चाहते हैं। हमने उस सीरीज को शुरू किया। जैसे ही हमने पिछला वीडियो अपलोड किया तो उस वीडियो पर आपने बहुत अधिक लाइक किया, लोगों ने उसको बहुत पसंद किया और लोगों की जिज्ञासा जो है ना वो निरंतर बढ़ती चली गई। लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि सर जल्दी जल्दी इस पर वीडियो लेकर आए। तो मैं भी आपसे बात कहना चाहता हूं कि अगर हम एक हज़ार लाइक का आंकड़ा केवल दो दिन में पार कर लेंगे ना तो इस सीरीज की सारी वीडियोस बहुत जल्दी आने वाली हैं, वरना जैसे जैसे वीडियो आती रहेगी आप चीज़ों को सीखते रहेंगे। आज हम बात करते हैं Stock Market के नेक्स्ट चैप्टर की, और वो क्या है, know about trading and investing. Friends कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ को सीखने से पहले अगर आप उसके rule, regulation, system, method, formulas सब कुछ सीख जाएं तो आपके लिए वो काम करना बहुत आसान हो जाता है। इसीलिए हम सारी टर्म्स को सीखते सीखते trading एंड investing पर डीपली काम करेंगे। तो आज बात करते हैं कि क्या है trading एंड investing. अब देखिए जो Stock Market होती है ना उसमें दो तरह से काम होता है, या तो आप trading करते हैं या आप investing करते हैं। इस बात को गहनता से समझना होगा कि जो trading होती है उसको भी अलग अलग तरीके से किया जा सकता है। जैसे इंट्राडे trading, आने वाले टाइम पर मैं आपको बताने वाला हूँ ये सब चीज़ें क्या होती है, पोजिशनल trading या स्विंग trading. तो trading हम इन तीन तरीके से करते हैं और investing या तो लॉन्ग टर्म के लिए या शॉर्ट टर्म के लिए। अब इस बात को अच्छे से समझने के लिए हमें यह समझना जरूरी है कि trading और investing करते किस चीज़ में है। तो trading और investing हम किस में करते हैं? stocks में या फ्यूचर एंड ऑप्शन में। मतलब stocks की भविष्य में क्या वैल्यू होने वाली है, बढ़ने वाली है, घटने वाली है, उसके आधार पर करते हैं, या हम इंडेक्स में करते हैं। अब इंडेक्स क्या होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। इंडेक्स भी सेम फ्यूचर एंड ऑप्शन पर काम करते हैं कि भविष्य में इसका क्या रेट होगा, ये बढ़ेगा या घटेगा। घटने पर भी पैसा बनाया जा सकता है, बढ़ने पर भी पैसा बनाया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट चीज क्या है, करेंसी, कि हम करेंसी में trading एंड investing करते हैं और क्या करते हैं, कमोडिटीज में। तो एक एक चीज को मैं एक्सप्लेन करता हूं कि कौन कौन सी चीजों में क्या क्या चीजें आती हैं, क्योंकि कई बार ना मन में बड़ी कंफ्यूजन रहती है कि सर हमें Stock Market के बारे में थोड़ी थोड़ी नॉलेज है। ध्यान रखिएगा, एक कहावत आपने सुनी होगी कि नीम हकीम खतरा जान। अगर किसी भी चीज़ की आधी अधूरी नॉलेज आपके पास है तो आपके जीवन के लिए खतरा पैदा कर सकती है। इसीलिए चीज़ों को अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। तो Stock Market, जिसको हम share market में शेयर्स या stocks भी कहते हैं, वो क्या होते हैं भाई? किसी भी कंपनी के ऑनरशिप का एक शेयर खरीद लेना, उसको हम शेयर कहते हैं या स्टॉक कहते हैं। अब बहुत सारी ऐसी कंपनी जो share market में लिस्टेड है, ऐसे तो हजारों कंपनी share market में लिस्टेड है। और पिछली वीडियो में मैंने बताया भी था कि एनएसई, बीएसई, निफ्टी, सेंसेक्स ये क्या होता है, डीमेट अकाउंट कैसे खुलता है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मेरा रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले फर्स्ट वीडियो देखें, तभी सेकंड वीडियो आपको कोरिलेट करती हुई ठीक से समझ में आएगी। तो स्टॉक क्या क्या होते हैं, जैसे रिलायंस कंपनी के आपने शेयर खरीदे, रिलायंस है, टाटा है, एनसीसी, आईओसीएल, उसके अलावा B soft, HDFC, Axis, Yes bank है ना, ICICI bank, SBI, IRFC, IRCON, PNB, Motherson Sumi, ITC, Trident, V Guard, Aditya Birla, Adani और T T M L, ऐसी हजारों कंपनीज हैं। ये तो कुछ एक ऐसी कंपनी जिनके बारे में हम जानते हैं। तो stocks का मतलब है इनमें से किसी भी कंपनी के शेयर खरीद कर उस कंपनी की हिस्सेदारी ले लेना, और जितने हिस्सेदारी के आप पार्टनर हैं, जितने हिस्सेदारी आपने खरीदी है, उसी में अगर आपकी हिस्सेदारी की वैल्यू बढ़ जाए तो आपको प्रॉफिट होगा, घट जाए तो आपको लॉस होगा। लेकिन प्रॉफिट या लॉस केवल उसको स्क्वायर ऑफ करने पर होगा, मतलब खत्म करने पर होगा। जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग जिस मकान में रहते हैं ना, वो कहते हैं कि मेरे मकान की वैल्यू आज एक करोड़ थी और जब मैंने ये खरीदा तब उसकी वैल्यू पचास लाख थी, तो आपको प्रॉफिट कितना होने वाला है? एक्सपेक्टेड प्रॉफिट पचास लाख। लेकिन क्या आपने बेचा? नहीं ना। अगर आप उस प्रॉपर्टी को नहीं बेच रहे हैं तब तक आपका प्रॉफिट केवल एक्सपेक्टेड है कि इतना प्रॉफिट मुझे हो सकता है, और जब आप उसको बेचते हैं तब आपको प्रॉफिट या लॉस होता है। ठीक इस तरह से शेयर जब आप खरीद लेते हैं तो शेयर की आने वाली भविष्य की वैल्यू आपको एक प्रॉफिट दिखाती है, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट, जिसको आपने कैश नहीं किया। लेकिन जैसे ही आप शेयर को बेचते हैं तो वो प्रॉफिट रियलाइज हो जाता है, मतलब आपके अकाउंट में आ जाता है। ठीक है, ये बात शेयर्स पर लागू होती है। फाइन, तो हो गया स्टॉक। स्टॉक के बाद दूसरी चीज होती है इंडेक्स। मैंने आपको बताया क्या क्या होता है, stocks होते हैं या शेयर्स बोल सकते हैं, इंडेक्स बोलते हैं, कमोडिटी बोलते हैं, करेंसी बोलते हैं। तो इन टर्म्स को समझना बहुत जरूरी है कि इंडेक्स क्या होता है। अब देखिए, अगर आप किसी एक पर्टिकुलर कंपनी का शेयर खरीदेंगे तो उसकी कीमत घट गई तो नुकसान होगा, चाहे मार्केट कितनी भी तेजी चल रही हो। और अगर आपका शेयर का प्राइस बढ़ गया तो आपको फायदा होगा, चाहे मार्केट बढ़ रही हो या घट रही हो। मतलब मार्केट के बढ़ने या घटने से आपके शेयर प्राइस के ऊपर जो प्रभाव पड़ेगा उससे आपको क्या बेनिफिट होगा वो आपको देखना है। तो दूसरी चीज होती है उसको बोलते हैं इंडेक्स। और इंडेक्स का मतलब क्या है कि एक ग्रुप बना दिया कि भाई हम किसी एक बैंक की बात नहीं कर रहे, हो सकता है एक्सिस बैंक बहुत नीचे है, आईसीआईसीआई बैंक बहुत नीचे है, लेकिन एचडीएफसी बहुत आगे जा रहा है। तो आपको यह देखना है कि आप क्या पर्टिकुलर किसी एक कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे या उन कंपनी के समूह में इन्वेस्ट करेंगे। जैसे निफ्टी फिफ्टी, मतलब निफ्टी फिफ्टी ने क्या कहा कि हम पचास टॉप मोस्ट कंपनीज की एक लिस्ट बना देते हैं, उनका एक एवरेज प्राइस निकाल देते हैं, उसके हिसाब से निफ्टी बढ़ेगा तो आपको प्रॉफिट होगा, घटेगा तो आपको लॉस होगा अगर आपने बाई किया हुआ है तो। तो यहां पर क्या क्या होगा, निफ्टी फिफ्टी में टॉप फिफ्टी कंपनीज आती हैं, जैसे टाटा, रिलायंस, इन्फोसिस, टीसीएस, एचडीएफसी, आईटीसी, बजाज, विप्रो और ऐसी बाकी बची हुई कंपनीज भी निफ्टी फिफ्टी में आती हैं। इसका मतलब जो कंपनी सही से परफॉर्म नहीं करेगी वो निफ्टी फिफ्टी से बाहर हो जाएगी, और जो अच्छा परफॉर्म करेगी वो निफ्टी फिफ्टी में आ जाएगी। तो किसी एक कंपनी में इन्वेस्ट ना करके आपने इंडेक्स खरीद लिया, तो इंडेक्स की वैल्यू बढ़ेगी तो प्रॉफिट, घटेगी तो लॉस, अगर आपने बाई किया हुआ है तो। ऐसी होता है बैंक निफ्टी। अब बैंक निफ्टी क्या होता है, जैसे टॉप फिफ्टी कंपनीज का एक इंडेक्स बना हुआ हुआ है, उसी तरीके से बैंक्स का भी एक इंडेक्स बना हुआ है जिसमें टॉप मोस्ट ट्वेल्व बैंक्स आते हैं, जैसे H D F C, Axis, I C I, S B I, B O B, P N B, Kotak Mahindra या बंधन बैंक। तो ये ग्रुप ऑफ ट्वेल्व बैंक्स हो गया। ये बारह के बारह बैंक, इनमें चाहे कोई कम परफॉर्म करे कोई ज्यादा परफॉर्म करे, आपको देखना है कि आपके इंडेक्स की वैल्यू क्या है, क्योंकि आपने इंडेक्स पर पैसा लगाया है, मतलब आपने मार्केट के ग्रुप पर पैसा लगाया है। ये पूरा ग्रुप मिलकर कैसा परफॉर्म कर रहा है। हो सकता है कि एचडीएफसी का बैंक का शेयर जो है वो घट गया हो, एक्सेस का बढ़ गया हो, इसका न्यूट्रल हो, किसी का बढ़ रहा है किसी का घट रहा है, पर आप जहां इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं bank Nifty. Is that clear? तो बैंक निफ्टी का मतलब क्या है? बारह बैंक्स के शेयर प्राइस का एक समूह जहां पर आप इन्वेस्ट करने वाले हैं या ट्रेड करने वाले हैं। ऐसी होता है फिन निफ्टी। ये बीस ऐसी कंपनीज होती हैं जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के रूप में काम कर रही होती हैं या एक तरह से फाइनेंस पर काम करती हैं। जैसे बजाज फाइनेंस हो गया, मुथूट फाइनेंस हो गया, एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस हो गया, एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस हो गया, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल हो गया, पावर फाइनेंस हो गया। तो ये बीस ऐसी कंपनीज जिसके इंडेक्स को आप ट्रेड करते हैं या इन्वेस्ट करते हैं उसमें, तो इसको हम बोलते हैं इंडेक्स। तो इंडेक्स का मतलब क्या होगा? समूह, अलग अलग कंपनीज का समूह। निफ्टी की बात करें फिफ्टी, बैंक निफ्टी की बात करें बारह कंपनी, और फिन निफ्टी की बात करें तो बीस कंपनी। तो ये इंडेक्स होता है। अब एक बात समझ लीजिए, मैंने आपको स्टॉक के बारे में बताया, शेयर के बारे में बताया, इंडेक्स के बारे में बताया, तो दो चीज और हैं, करेंसी एंड कमोडिटी। लेकिन उससे पहले ना मैं आपको एक डिस्क्लोजर बताना चाहता हूं जो सेबी ने एक गाइडलाइंस निकाली है और एक्सपीरियंस के आधार पर वो कहते हैं नौ दस में से नौ इंडिविजुअल जब भी इक्विटी में ट्रेड करते हैं या ऑप्शन में करते हैं, सेगमेंट में करते हैं, तो उनको नेट लॉस होता है। और अगर एवरेज बोले तो हमारे देश में एवरेज जो नेट लॉस आ रहा है ना पर पर्सन, वो फिफ्टी थाउजेंड का आ रहा है। इसका मतलब आप अगर किसी भी तरीके से ट्रेड करते हैं, मैंने कहा था ना कि ninety five percent people are donating their money to five percent class, मतलब ये जो मास है ये क्लास को डोनेट कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो जब भी ट्रेड करता है ना तो वो अपने सेंटिमेंट्स के आधार पर मार्केट को स्टडी ना करके इनडायरेक्ट वे में मार्केट बह रही है, बढ़ रही है तो बाय करना शुरू कर रहा है, घट रही है तो सेल करना शुरू कर रहा है, सेंटिमेंट्स के हिसाब से काम कर रहे होते हैं, ठीक है ना, जिसकी वजह से उन पे हमेशा लॉस रहता है, रिस्क रहता है, और दस में से नौ लोग हमेशा घाटे में रहते हैं। और एवरेज घाटा कितना है? पचास हज़ार रुपये। मतलब कई लोगों ने जहां पचास हज़ार की पूंजी लगाई है, पूरी की पूरी पूंजी डूब जाती है कई बार। तो यहां पर यह बात समझना बहुत जरूरी है कि करेंसी क्या होता है। तो मैंने आपको बताया करेंसी एंड कमोडिटी के बारे में। तो करेंसी क्या है? एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट है, आपने किसी चीज को नहीं खरीदा लेकिन एक कॉन्ट्रैक्ट को खरीद लिया। फॉर एग्जाम्पल करेंसी में आए थे यूरो, डॉलर, जीबीपी, जेपीवाई, तो ये क्या है? करेंसीज हैं। अब इसका ट्रेड कैसे होता है ये समझ लीजिए। मान लीजिए आज यूएसडी की कीमत है तिरासी रुपए और आपको लगता है कि ये कीमत नब्बे रुपए हो जाएगी और आपने इसी भाव में दस खरीद लिए, मतलब आठ सौ तीस रुपए आपने खर्च किए और आपने एक ऑप्शन खरीद लिया, एक कॉन्ट्रैक्ट खरीद लिया कि जो यूएसडी की कीमत है ना वो नौ सौ रुपये हो जाएगी, मतलब आपको होने वाला प्रॉफिट कितना होगा? सत्तर रुपए। अगर भविष्य में ऐसा हुआ तो आपको प्रॉफिट होगा। अगर मान लीजिए भविष्य में इसकी कीमत केवल सत्तर रुपए रह जाती है तो आपको तेरह रुपए गुना में दस, एक सौ तीस रुपए का आपको लॉस होगा। फाइन। लेकिन यहां पर एक मजेदार बात पता है क्या है कि जब भी हम ट्रेड करते हैं, फ्यूचर ऑप्शन पर बात करते हैं, तो वहां पर हमें एक मार्जिन मनी मिलती है। मतलब जितना पैसा आपने डिपॉजिट किया उससे पांच गुना दस गुना आपको वैल्यू मिलती है जिस पे आप ट्रेड कर सकते हैं। इसको मैं आगे बताने वाला हूं क्योंकि ये चीज समझने में ना थोड़ी सी डिफरेंट है, तो उसको अलग तरीके से समझेंगे। अभी हम कमोडिटी की बात कर रहे हैं, करेंसी की बात कर रहे हैं। तो करेंसी क्या है? आप किसी भी मुद्रा को खरीद लेते हैं, बुक कर लेते हैं उसकी फ्यूचर वैल्यू पर, जो बड़ी भी हो सकती है और घटी हुई भी हो सकती है। फाइन। उसी तरह से कमोडिटी होती है। कमोडिटीज में क्या आती है, हर वो चीज़ जिस पे आप ट्रेड कर सकते हैं, जैसे गोल्ड है, सिल्वर है, एल्यूमिनियम है, कॉपर है, नेचुरल गैस है, निकल है, रबर है या ग्रेन्स हैं, इस पर आप ट्रेड कर लेते हैं, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट खरीद लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल गोल्ड का रेट मान लीजिए आज सेवन थाउजेंड है, फाइन। आपको लगता है कि आने वाले समय में गोल्ड का रेट जो होगा वो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाएगा, तो आपने भविष्य का एक कॉन्ट्रैक्ट खरीद लिया इसके साइनिंग अमाउंट पर कि भैया अब सात हज़ार पाँच सौ होगा तो आपको प्रॉफिट होगा। अगर भविष्य में इसका रेट छः हज़ार पाँच सौ रह गया तो, तो आपको लॉस होगा। मतलब जहां पर हम कमोडिटी में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को खरीद लेते हैं उसमें कमोडिटीज आ जाती हैं सारी, फाइन। तो ये सारी चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। अब फिर बात करते हैं कि investing और trading, इनमें डिफरेंस क्या है और हमें क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए, इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका गोल क्या है investing को लेकर या trading को लेकर। तो बात करते हैं investing की। अब जो investing होती है ना, वो क्या होती है, दो तरह की होती है कि शॉर्ट टर्म investing या लॉन्ग टर्म investing. आपने कुछ समय के लिए पैसा इन्वेस्ट किया है या लंबे समय के लिए किया है, लेकिन जो भी चीज़ की है ना फुल कैश वैल्यू पर की है, मतलब जो उसकी पूरी वैल्यू है ना आपने पूरी वैल्यू चुका के की है। अब आपके ऊपर निर्भर करता है कि भविष्य में आप जब चाहें उस शेयर को बेचें। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए टाटा का एक शेयर है, उसकी वैल्यू पाँच सौ रुपये है, फाइन, पाँच सौ रुपये का एक शेयर है और आपने ऐसे सौ शेयर खरीदे हैं, इसका मतलब पचास हजार रुपये के शेयर आपने खरीद के अपने पास रख लिया, आपके डीमैट अकाउंट में आ गए, डिलीवरी आपके पास आ गई। अब जब भविष्य में इसकी कीमत बढ़ेगी तब आप इसको बेचेंगे, तो वो लॉन्ग टर्म में भी हो सकता है, शॉर्ट टर्म में भी हो सकता है। तो investing का मतलब क्या है कि आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया है ना, वो चीज़ आपके पास आ गई, आप जब चाहें उसको बेचें, क्योंकि आपने पूरी वैल्यू चुकाने के बाद उस चीज़ को परचेज किया। ठीक ऐसे मान लीजिए जैसे प्रॉपर्टी है, आपने कोई प्रॉपर्टी देखी, आपको पसंद आई, आपने प्रॉपर्टी को उस समय की वैल्यू पर खरीद लिया। अब भविष्य में आप उस प्रॉपर्टी को जब बेचेंगे जब आपको प्रॉफिट होगा, या लॉस में भी बेचेंगे तो कोई ना कोई समस्या रही होगी कि आपको पैसे की आवश्यकता है तो बेच दिया। यहां पर आपका पूरा अधिकार होता है अपने शेयर आप कम समय के लिए, ज़्यादा समय के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, कभी तक के लिए भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर कोई भी कंपनी आपको बाउंड नहीं कर सकती कि आपको बेचना ही बेचना है। यहाँ आपने फुल वैल्यू देकर अपने शेयर को खरीदा है। अगर मान लीजिए भविष्य में उस शेयर की कीमत सात सौ रुपये हो जाती है तो इसका मतलब सत्तर हज़ार रुपये के आपके शेयर की वैल्यू हो गई, तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ बेचने पर, बीस हज़ार रुपये। तो investing long term and short term के लिए की जा सकती है फुल वैल्यू के साथ। लेकिन जब हम trading की बात करते हैं ना, तो trading में क्या होता है, यहाँ हम ट्रेड कर रहे हैं। अब ट्रेड भी तीन तरह के होते हैं, मैं आपको बताने वाला हूं। बाय और सेल करते हैं किसको, कॉन्ट्रैक्ट को, ऑन मार्जिन मनी। मैंने यहां पर आपको कहा था कि आपके पास पचास हजार रुपए इन्वेस्ट करने के लिए या तो पूरे के पूरे पचास हजार रुपए देके पूरे पचास हजार के शेयर आप खरीद दें, या अगर आप ट्रेड भी करते हैं ना तो यहां पर आपको क्या मिलता है, दस गुना मार्जिन मनी, मतलब पांच लाख रुपए की वैल्यू की वैल्यू के शेयर्स आप खरीद और बेच कर सकते हैं। पचास हजार रुपए की मनी को, जिसको हम लेवरेज भी बोलते हैं, इस पर आप पांच लाख रुपए तक का ट्रेड कर सकते हैं। और मैंने आपको क्या था, ट्रेड कौन कौन से होते हैं? एक इंट्राडे ट्रेड, एक स्विंग ट्रेड और एक पोजिशनल ट्रेड। तो इस बात को अच्छे से समझ लेते हैं। इंट्राडे ट्रेड का मतलब है कि वो एक ही दिन में आपको वो बाय किया है तो सेल करना पड़ेगा, सेल किया है तो बाय करना पड़ेगा कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि आपने एक मार्जिन मनी दी हुई है। अगर आप सही समय पर इसको स्क्वायर ऑफ नहीं करते तो ऑटोमेटिकली तीन बज के बीस मिनट तक आपका जो ट्रेडर है वो इंतजार करेगा और उसको स्क्वायर ऑफ कर देगा। आप चाहे आप उसमें प्रॉफिट कमाएं या आपको लॉस हो, सेम डे में आपको वो कॉन्ट्रैक्ट खत्म करना पड़ेगा। बाय है तो सेल, सेल है तो बाय, अगर आप मार्जिन मनी पर कर रहे हैं, है ना। दूसरी बात, स्विंग trading का मतलब क्या हुआ? आपने स्विंग trading भी दोनों तरह से कर सकते हैं। आप एक कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी, मतलब पांच लाख की वैल्यू पर भी कर सकते हैं, या आपने जो पचास हजार रुपये दिए हैं केवल इतने ही अमाउंट के उतने ही शेयर, जैसे आप investing में करते हैं उतने ही शेयर खरीदते हैं और अपने पास रखते हैं। बेचेंगे तो प्रॉफिट होगा, क्योंकि आपको यहाँ समय की कोई बाउंडेशन नहीं दी हुई, क्योंकि आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट बाय नहीं किया, आपने स्विंग ट्रेड किया है, जिस तरह से investing करते हैं। फाइन। उसके बाद पोजिशनल trading trading. अब पोजिशनल trading का मतलब क्या है कि आपने एक पोजीशन बाय कर ली कि भाई ये जो शेयर है पाँच सौ रुपये का, उसकी एक एक्सपायरी डेट होती है कि भाई एक एक्सपायरी के हिसाब से आपने इसको छः सौ रुपये वैल्यू लगाकर आपने बाय कर लिया। अगर उसकी वैल्यू छः सौ रुपये हो गई तो वो शेयर के पैसे जो प्रॉफिट आएगा वो आपका होगा। मतलब कम अमाउंट पर आप ज़्यादा वैल्यू का प्रॉफिट या लॉस कर सकते हैं, ज़्यादा वैल्यू का ट्रेड कर सकते हैं मार्जिन मनी के आधार पर। तो यहाँ पर trading और investing इनका डिफरेंस समझना बहुत जरूरी था। ध्यान रखिएगा, यहाँ इंपॉर्टेंट बात क्या है कि किसी भी चीज़ का जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं करेंगे ना, तब तक वो बात आपको डीपली समझ नहीं आएगी। और share market में प्रैक्टिकल करने का मतलब है डीमैट अकाउंट। तो ये कुछ trusted banks, brokers and apps हैं जिस पर मैं ट्रस्ट करता हूं। जैसे एच डी एफ सी सिक्योरिटी में आप डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं, आई सी आई सी आई डायरेक्ट में, मोतीलाल ओसवाल में, upstox, zerodha, ग्रो, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब आपके लिए एक बोनस, और उस बोनस को जानने से पहले एक बात समझ लीजिए, अगर आप जल्दी से जल्दी इस वीडियो में दो हज़ार लाइक्स का आंकड़ा पार करवाते हैं तो इसकी नेक्स्ट जो वीडियो है वो बहुत जल्दी आने वाली है। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने friends, relative, brother, sister, known सबके साथ सोशल मीडिया पर शेयर करें। फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है। और ध्यान रखिए उसका स्क्रीनशॉट खींचने के बाद हमें इस नंबर पर भेजें ताकि हम आपको हमारे एक एक्सक्लूसिव प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर लें। और अगर आप चाहते हैं कि नेक्स्ट वीडियो जो सीरीज के वो जल्दी से आए, उसके लिए दो हज़ार लाइक्स का आंकड़ा पार करें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, उसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि जितनी जल्दी आप सीखेंगे उतनी जल्दी आगे बढ़ने की संभावनाएं होंगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।